अपनी लाइफ का कंट्रोल अपने हाथों में रखने की चाहत रखने वालों को मेरा सलाम। Detox Diet, जब भी कोई weight loss स्टार्ट करने जा रहा हो डिटॉक्स करना है। Weight loss journey के दौरान डिटॉक्स करना है। कहीं बहुत दिन तक बाहर खा लिया, उसके बाद फिर हेल्दी लाइफस्टाइल अडॉप्ट करना है, detox Diet क्या है ये detox Diet, कैसे कर सकते हैं आप डिटॉक्स अपनी बॉडी का, जानेंगे डिटेल में आज के इस एपिसोड में। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आइए स्टार्ट करते हैं। Welcome back. Detox diet. Detox diet को समझने से पहले डिटॉक्स का समझना जरूरी है। क्या ये डिटॉक्स है और होता क्या है? कई बार हमें लगता है डिटॉक्स का मतलब है कि बॉडी से कचरा बाहर निकल जाए। ऐसा नहीं होता। हमारी जो बॉडी है वो सेल से बनी है, यानी कि जो स्मॉलेस्ट यूनिट है हमारी बॉडी का वो सेल है। बोन्स सेल से बने हैं, हार्ट सेल से बना है, लिवर सेल से बना है, स्किन सेल से बना है, आपके ब्लड में सेल्स हैं, आरबीसीज, डब्ल्यूबीसीज। तो आपकी body is full of cells and it is made up of cells. अब जितने भी प्रोसेसेस होते हैं वो सेल्स के अंदर होते हैं, यानी कि सेल्स के अंदर अपना एक मैकेनिज्म है अपने आप को रिवाइव करने का। यानी कि अगर आपके हाथ पे एक कट लग जाए तो उस कट को कौन हील करेगा? क्या डॉक्टर हील करेगा? नहीं। अगर आप डॉक्टर के पास जाएंगे तो वो आपको एक पेन किलर दे सकता है, वो आपको टिटनेस का इंजेक्शन दे सकता है, वो आपको एंटीबायोटिक दे सकता है, लेकिन जो कट लगा है वो हील अपने आप ही होगा, क्योंकि उसका मैकेनिज्म बॉडी के अंदर है, रादर सेल के अंदर है। सेल के अंदर बैठा हुआ है हमारा मास्टर, जिसको हम डीएनए बोलते हैं, और इस डीएनए में सारा का सारा प्रोग्रामिंग फिट है। प्रोग्रामिंग का मतलब ये है कि जब भी आप बॉडी को कुछ ऐसा देते हैं जो बॉडी की रिक्वायरमेंट नहीं है, उसके बावजूद बॉडी उसको मेटाबोलाइज करके बॉडी से बाहर निकाल देती है। For an example alcohol. Alcohol जो है वो बॉडी के लिए फॉरेन पार्टिकल है, यानी कि बॉडी उसको रिकॉग्नाइज नहीं करती, लेकिन उसके बावजूद जैसे ही अल्कोहल आपकी बॉडी में जाता है बॉडी उसको मेटाबोलाइज करके बाहर निकाल देती है। जब भी आप कुछ ऐसा खाते हैं जो बॉडी की रिक्वायरमेंट नहीं है तो बॉडी उसको फ्लश आउट करके बाहर कर देती है। कोई वायरस बॉडी के अंदर आ गया तो बॉडी के अंदर वो मैकेनिज्म है कि वो वायरस से लड़े। तो इस तरह से आपकी बॉडी के अंदर वो सारी चीज़ें हैं, वो सारा मैकेनिज्म है जो बॉडी को रिवाइव करने के लिए चाहिए, और आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ रॉ मटेरियल प्रोवाइड कर देना है। रॉ मटेरियल क्या है बॉडी के लिए? Nutrients, carbohydrate, protein, fat, vitamins and minerals, और साथ में water. This is the most forgotten nutrient, सबसे भूला जा चुका वाला न्यूट्रिएंट है ये वाटर, इसलिए इसको हम विटामिन मिनरल्स की कैटेगरी में रखते हैं। सो ये न्यूट्रिएंट रॉ मटेरियल का काम करता है और बॉडी इस रॉ मटेरियल को यूज करके जहां भी वेयर एंड टेयर हुआ है, टूट फूट हुई है, उससे रिकवरी पा लेता है। तो फिर ये डिटॉक्स का क्या मतलब है, क्या होता है डिटॉक्स में आपकी बॉडी में? नॉर्मली हम डिटॉक्स में जो चीज़ ले रहे होते हैं, फ्रूट जूस, या ओनली फ्रूट डाइट, ये क्या है? ये फ्रूट जूस या ओनली फ्रूट डाइट कुछ नहीं, सिर्फ आपके हेल्थ को खराब करने का एक तरीका है। क्या होता है इसमें? सिवाय कार्बोहाइड्रेट के कुछ नहीं होता। और मैंने अभी आपको बताया कि बॉडी को अपने आप को रिकवर करने के लिए सारे न्यूट्रिएंट्स चाहिए होते हैं, carbohydrate, protein, fat, vitamin, minerals. और जो आपको फ्रूट या ओनली फ्रूट डाइट में मिलता है वो मिलता है carbohydrate, vitamins and minerals. Protein और फैट जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट मैक्रो न्यूट्रिएंट है आपकी बॉडी के लिए। सेल्स क्या बिना प्रोटीन के रिकवर कर सकते हैं? नहीं कर सकते। सेल्स क्या बिना फैट के रिकवर कर सकते हैं? नहीं कर सकते। सो बॉडी को रॉ मटेरियल देना है ताकि बॉडी अपने आप को डिटॉक्स कर ले। और आपकी बॉडी में दो इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स हैं जिनका काम सिर्फ और सिर्फ बॉडी को डिटॉक्स करना है। पहला लिवर और दूसरा किडनी। अगर ये दोनों ऑर्गन्स हेल्दी हैं तो आपकी बॉडी अपने आप को पूरे टाइम डिटॉक्स कर रही है। कैसे? लिवर का काम है कि आपकी बॉडी में जो भी चीज़ जा रहा है, जैसे आप कोई दवा खा रहे हैं या आप कोई खाना खा रहे हैं, तो लिवर उसको बिना स्कैनिंग किए बॉडी के अंदर नहीं डालता। यानी कि लिवर ऐसे गेट पर खड़ा हुआ है जहां से चीज़ें बॉडी के अंदर आती हैं। उसके बाद किडनी ऐसे गेट पर खड़ा है जहां से चीज़ें बॉडी से बाहर को जाती हैं। यानी कि आपने खाना खाया, ये खाना डाइजेस्ट होके आपके ब्लड में मिल गया और ब्लड में मिलने से पहले लिवर की परमिशन लगती है। उसके बाद ब्लड में आके ये सारे सेल्स के पास पहुंचेगा, सेल्स अपना काम करेंगे, अपना खाना वहां से लेंगे और उसके बाद किडनी के थ्रू वही सेल्स डाइजेस्ट होने के बाद जो मेटाबोलाइट्स, जो बाय प्रोडक्ट निकलते हैं, उसको किडनी के थ्रू बाहर फ्लश आउट कर दिया जाता है। सो बॉडी के पास अपना मैकेनिज्म है डिटॉक्स करने का, आपको अलग से कुछ नहीं करना, सिर्फ क्या करना है, रॉ मटेरियल दे देना है, दैट्स इट. लिवर के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि विटामिन बी सिक्स, बी नाइन और बी ट्वेल्व इसकी डेफिशिएंसी नहीं होनी चाहिए। और अगर आपके घर में हल्दी का इस्तेमाल कम होता है तो आपको करक्यूमिन अलग से लेना है, क्योंकि करक्यूमिन भी आपके लिवर के हेल्थ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और करक्यूमिन नॉर्मली हल्दी में पाया जाता है। ठीक है, किडनी के लिए क्या करना है आपको? किडनी के लिए आपको सिर्फ इतना करना है कि अपने आप को हाइड्रेटेड रखना है। अगर आप हाइड्रेटेड हैं तो आपका किडनी हमेशा काम करेगा। अगर आप हाइड्रेटेड नहीं हैं तो वही मेटाबोलाइट्स जो किडनी को बाहर निकालना होता है वो मेटाबोलाइट्स किडनी के अंदर जमने लगते हैं और वही स्टोन का रूप ले लेता है। वही मेटाबोलाइट्स किडनी के फंक्शन के एफिशिएंसी को कम कर देता है। तो आपको इन दोनों ऑर्गन्स के हेल्थ की चिंता करनी है, बॉडी अपने आप डिटॉक्स हो जाएगी। So vitamin B six, B nine, B twelve, curcumin and water, ये चीज़ें अगर आप आपकी बॉडी में इंटैक्ट हैं तो आपका ये दोनों डिटॉक्सिफाइंग ऑर्गन्स बिल्कुल फर्स्ट क्लास काम कर रहा है। आपको किसी detox diet पे जाने की ज़रूरत नहीं है। आपको सिर्फ अपने ऑर्गन्स, अपने हेल्थ, अपने सेल्स को पूरा का पूरा रॉ मटेरियल प्रोवाइड कर देना है, आपका डिटॉक्स का काम कंप्लीट हो जाएगा।
अगर कोई क्वेश्चन डिटॉक्स से रिलेटेड है तो मुझे कमेंट में पूछिए, या कोई टॉपिक है जिस पे आप चाहते हैं कि मैं वीडियो बनाऊं, वो भी टॉपिक कमेंट में बताइए। मिलेंगे अगले एपिसोड में एक नए टॉपिक के साथ। This is Kapil Kanodia signing off.